तो फाइनली ढूंढ लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कक्षा बारह इतिहास, भारतीय इतिहास के कुछ विषय भाग एक, पाठ नंबर तीन, Bandhutav, जाति तथा वर्ग। इस चैप्टर का भाग दो होने वाला है। भाग एक के अंदर हमने काफ़ी मतलब आधा पाठ पढ़ लिया था और आधा पाठ अब हम इस वाले पोर्शन में पढ़ने वाले हैं। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं सीसीएल क्लास। इस चैप्टर के आपको नोट्स मतलब पूरी बुक के ही बाकायदा इतिहास के, तो आपको नोट्स, एमसीक्यू, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, ये सारी चीज़ें वीडियोस में मिल जाएंगी, साथ में लिखी हुई मिल जाएंगी। तो डिस्क्रिप्शन में पेज और प्लेलिस्ट दोनों का लिंक है, ज़रूर से चेक कर लेना। चलो अब शुरू करते हैं कहानी को। हमने जो है यहाँ पे कुछ चीज़ें जानी थी, जैसे कि महाभारत की कहानी। पूरा चैप्टर ये ऑलमोस्ट महाभारत की कहानी को लेके बनाया गया है, क्योंकि ये जो टाइम पीरियड था इस टाइम पे ही हुई थी वो, और उस टाइम में हमें मतलब किताबें विताबें मिली जो वो इस टाइम की थी। बहुत सारी चीज़ें हमें महाभारत कहानी जो पूरा ग्रंथ था उसके अंदर से जानने को मिली। बहुत सारे श्लोक थे उसके अंदर, उनका अनुवाद किया गया, कहानियों का बहुत सारी का पता चला हमें, उस टाइम के रहन सहन का, कैसे ये व्यवहार थे लोगों के, क्या क्या आम लोगों को दिक्कतें आती थी, बहुत सारी चीज़ों का हमें इस ग्रंथ से ज्ञान पता चला। अब हाँ, एक चीज़ मैं इम्पोर्टेंटली बता दूं आपको, आप चैप्टर पढ़ रहे हो ऐसे एग्ज़ाम टाइम में अगर वीडियो देख रहे हो तो उस टाइम में ये वीडियो जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखती, क्योंकि एग्ज़ाम्स में इस चैप्टर से हरियाणा बोर्ड के अंदर बहुत ही कम आता है, मतलब दो नंबर का क्वेश्चन आता है मुश्किल से, और वो भी ज़्यादातर जो है मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो बनाऊंगा उसको देख लेना, वो ज़्यादा मदद कर देगी आपको। बाकी हाँ, अगर चैप्टर समझना है तो काम आएगी, बहुत ज़्यादा काम आएगी ये वीडियो। चलो अब शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने बहुत सारी चीज़ें करा दी थी, तो ये मैप आपको जो है रिकैप कराता हूँ दोबारा से, क्योंकि इंपॉर्टेंट रहेगा ये थोड़ा सा मैप। ये है हस्तिनापुर का इलाका, ठीक है, ये क्या है, हस्तिनापुर। और इसके अलावा ये जो है मगध का इलाका, जिसको आप जानते हो, आमतौर पे पढ़ते आ रहे हो पाठों के अंदर बार बार, ये मगध का इलाका हुआ करता था, काफ़ी बड़ा इलाका था, अच्छा इलाका था यहाँ पे, ठीक है। तो जो युद्ध लड़ा गया था वो इधर वाले इलाके में लड़ा गया था, इस ज़मीन के लिए, और जैसा कि हमें पता चलता है पुरानी कहानियों में और किताब से। अब महाभारत की जो कहानी है, जो सीरियल्स बनाए गए हैं, उनमें कुछ अलग ही दिखाया गया है, इसमें कुछ अलग ही दिखाया गया। अब क्या करें यार, किसकी माने हम, कहाँ तक हमने पढ़ लिया था ये, हाँ यहाँ तक हमने पढ़ चुके थे इस वाले पोर्शन तक। अब जो है आगे बात आती है चार वर्णों के परे एकीकरण, इकट्ठा होना। साहित्यिक संस्कृत साहित्य में जब ऐसे समुदायों का उल्लेख मिलता है ना जो तो उन्हें जो है हमें मतलब एक कम्युनिटी होती है, लोग होते हैं बहुत सारे। ब्राह्मण लोगों ने उस टाइम में क्या कर रखा था, पहले नंबर पे ब्राह्मण, उसके बाद में राजा यानी कि क्षत्रिय लोग, उसके ऐसे हिस्से बटा बांट दिए थे, कुछ को शूद्र बुला रहे, कुछ को कुछ बुला रहे। तो कुछ ऐसे लोग बच गए जो उनकी सोच से परे थे, लाइक आदिवासी लोग जो जंगलों में रह रहे थे, जो उनकी नीति जो बनाई गई थी, कानून बनाए गए थे, उनसे परे थे, उनसे उनको कुछ लेना देना नहीं था। तो जब संस्कृत साहित्य में ऐसे समुदायों का उल्लेख हमको मिलता है ना, तो हमें विचित्र, हम जो है उनको वो जो ब्राह्मण लोग थे जिन्होंने किताबें लिखी, वो उनको क्या क्या बुलाते, विचित्र, असभ्य, पशुवत चित्रित किया जाता था, जैसे अंग्रेज भारत वालों को करते थे। शिकार और कंदमूल खाना ये उनका दिनचर्या रहती थी, शिकार करना था, मतलब कंदमूल खाना, मतलब समझते हो ना कंदमूल क्या होता है। तो ये सारी चीज़ों से ही उनका जीवन यापन होता था, उनको इन कानून वानून से कुछ लेना देना नहीं होता था। यहाँ पे एक कहानी हमने पढ़ी थी पिछले वाले भाग के अंदर, एकलव्य की कहानी। उसने अपने गुरु को अंगूठा काट के दे दिया था, सबसे अच्छा धनुर्धर वो बन चुका था अपने मतलब खुद ही ट्रेनिंग कर करके। तो वो भी एक निषाद वर्ग से था, जो कि माना जाता है कि ब्राह्मणों के हिसाब से यही वाला वर्ग था, ऐसे ही समुदायों में से एक वर्ग के अंदर वो था, जिसको हमने बोला ना, मतलब हमने नहीं, उन्होंने नाम दिया निषाद वर्ग। अब यहाँ पे कुछ ऐसे लोग थे जो संस्कृत भाषा को जानते ही नहीं थे, जो असंस्कृत भाषी थे, उनको इन्होंने मलेच्छ कहकर जो है हेय दृष्टि से देखा जाता था, यानी कि तुच्छ लोग बोल सकते हो आप एक तरीके से। तो ऐसा जो है उनको बोला जाता जिनको संस्कृत नहीं आती थी। जैसे आजकल अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो आपको बोला जाता है कि आप नहीं, आपको कोई कोई नॉलेज नहीं है, आप अनपढ़ हो बिल्कुल। तो वही सीन था उस टाइम पे भी, जिनको संस्कृत नहीं आती थी तो ऐसा बोला जाता था। अब ये जो है इंग्लिश वाला एग्जाम्पल मैंने इसलिए दिया क्योंकि ऑल ओवर इंडिया ज़्यादातर जगहों पे चल रहा है, अगर आपके पास नहीं है तो अच्छी बात है, कोई परेशानी की बात नहीं है यहाँ पे। अब यहाँ पे आता है बाघ सदृश पति। यहाँ पर एक कहानी दे रखी है हमको पूरी और पढ़ने में मज़ा आएगा, देखो सुनाता हूँ। पांडव जो है गहन वन में चले गए थे, थक कर सो गए। केवल द्वितीय पांडव भीम जो बल के लिए प्रसिद्ध थे। यहाँ पे एक प्रेम भरी कहानी है ये। रखवाली करते रहे भीम जो है वो पांडव के अंदर था ना एक भीम, बहुत ही शक्तिशाली योद्धा था, तो वो जो है रखवाली करते रहे। एक नरभक्षी राक्षस को पांडवों की मानुष गंध ने विचलित कर दिया और उसने अपनी बहन हिडिंबा को, ये नाम थोड़ा सा याद रख सकते हो आप, हिडिंबा को जो है उसने उन्हें पकड़ कर लाने के लिए भेज दिया। हिडिंबा भीम को देखकर उसी पे मतलब अपना दिल लुटा बैठी, प्यार आ गया उसको तो। और फिर जो है उसने जो है अपने भाई वाई जो भी कोई था उनको मार डाला। उसके बाद उनकी शादी हुई भीम की मतलब तो उन्होंने जो है पूरा ऐसे सीन हुआ कि दिन में जो है वो हिडिंबा के साथ रह सकता था भीम, और रात को जो है उसको वापस अपने भाइयों के पास आना होता था। तो ये चलता रहा। उसके बाद में उनका एक पुत्र हुआ जिसका नाम रखा गया घटोत्कच। यहाँ पे कहीं मिलेगा नाम उसका भी, ये रहा। तो उसका नाम घटोत्कच रखा गया, जो कि युद्ध जब हुआ था ना, महाभारत का युद्ध, उसके अंदर बहुत तहलका मचा दिया। मतलब दो या तीन दिन के अंदर ही उसने तख्ता पलट कर दिया था ऑलमोस्ट। मतलब बहुत हजारों की संख्या में सेना को उड़ा डाला था अकेले ने, क्योंकि राक्षस था यार। और उस टाइम यहाँ पे ऐसा भी मानते हैं इतिहासकार कि राक्षस जो है ना उस टाइम पे उन लोगों को कहा जाता था जिनके आचार व्यवहार उन मानदंडों से अलग थे जिनका चित्रण ब्राह्मणीय ग्रंथों में हुआ था। यानी कि जो ब्राह्मण लोग थे, जो उनको उनका एक ये था कि हाँ आपको ऐसे ऐसे काम करते हो तो आप सभ्य प्राणी हो, नहीं तो आप राक्षस हो। ऐसा अगर उन मानदंडों से ऊपर निकल गए तो आप राक्षस हो, ठीक है। चार वर्गों के परे, ये जो चार वर्ग हमने पढ़े थे पिछले वाले, मतलब अभी थोड़ी जस्ट पहले और पिछले वाले भाग में पढ़े थे कुछ वर्ग, नॉर्मल सी बातें थी, कोई ज़्यादा झमेला था नहीं। तो उनके जो है ऊपर की कुछ चीज़ें थी, अधीनता और संघर्ष। ब्राह्मण जो है कुछ लोगों को वर्ण व्यवस्था वाली सामाजिक प्रणाली से बाहर मानते थे, यानी कि जो उन्होंने प्रणाली बना रखी थी ना, जो रूल मतलब चार हिस्सों में बांट दिया समाज को, तो उससे अलग भी कुछ लोग उन कुछ लोगों को उनसे ही बाहर निकाल दिया। साथ ही उन्होंने समाज के कुछ वर्गों को अस्पृश्य घोषित कर दिया, यानी कि स्पर्श भी नहीं कर सकते आप उसको, छुआछूत टाइप का होता है वो, तो वो भी घोषित कर दिया। सामाजिक वैषम्य को और अधिक प्रखर बना दिया। ब्राह्मणों का ये मानना था कि कुछ कर्म खास तौर से वे अनुष्ठानों के संपादन से जुड़े थे, पुनीत और पवित्र थे। अतः अपने को पवित्र मानने वाले लोग अस्पृश्यों से भोजन स्वीकार नहीं करते थे। ये कमाल की बात थी कि जिन लोगों को ब्राह्मणों ने ये बोल दिया ना कि ये इनको जो है हाथ नहीं लगाना ये, तो उनसे वो भोजन तक ग्रहण नहीं करते थे जो खुद को पवित्र मानते थे। पवित्रता के इस पहलू के ठीक विपरीत कुछ कार्य ऐसे थे जिन्हें खास तौर से दूषित माना जाता था। शवों की अंत्येष्ट, मृत्यु, मृत पशुओं को छूने वाले को चांडाल कहा जाता था। उनको गांव जो भी शहर जो भी बसा रखे थे उन्होंने, उसके अंदर घुसने तक की अनुमति नहीं थी। मतलब जो शव जलाए जाते थे ना, जो व्यक्ति जलाते थे उनको, तो उनको जो है वहाँ पे घुसने तक की अनुमति नहीं थी। मतलब शव तो यार उन्हीं के थे, फिर भी उनको अनुमति नहीं थी। उनको जो है अपवित्राकारी मानते थे, चांडाल, मतलब बहुत बुरा हाल था, बहुत ही बुरा व्यवहार था। हमें जो है कुछ मतलब उस टाइम से थोड़ी जस्ट पहले कुछ किताबें लिखी गई थी, कुछ लोग जो है चाइना से भारत आए थे, इन्हीं चीज़ों को मतलब ऐसे बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म जो है ना उस टाइम में प्रचलन में चल रहा था, मतलब ऐसे पॉपुलर हुआ जा रहा था, चारों तरफ बौद्ध धर्म ही बौद्ध धर्म हो रहा था। तो चीन से कुछ लोग आए, कुछ बौद्ध भिक्षु आए। एक था फासियन, जो कि चाइना से आया था। उसके अलावा एक था यहाँ पे है स्वेन तसांग। ये दोनों जो है छठी क्लास के अंदर आए थे, हिस्ट्री के अंदर बताया गया था कि क्या क्या सीन हुआ था। बाकी अब ट्वेल्थ में हो गए हो तो कहाँ ही याद होगा वो चीज़, है ना। चलो बता देता हूँ मैं। इन फासियन ने जो है ना दोनों ने जाके अपने बहुत सारी चीज़ें या भारत से लेके गए। उसके बाद में जो है इन्होंने किताबें लिखी, वहाँ पे कुछ जो भी लिखा अपनी भाषा में, उसको जो है यहाँ पे उन्हीं किताबों से हमें पता लगा है कि उनका कहना था, कहना है कि अस्पृश्यों को सड़क पर चलते हुए करताल बजाकर अपने होने की सूचना देनी पड़ती थी, जिससे अन्य जन उन्हें देखने के दोष से बच जाए। मतलब देखना भी एक बीमारी थी, अगर उनको देख लिया ना तो मतलब तुम दूषित हो चुके हो बोल सकते हो, मतलब क्या ही करे ऐसे लोगों का। एक और चीनी स्वयं चीनी तीर्थयात्री था स्वेन तसांग, ये पहले आया था, ये जो है फासियन पाँचवीं शताब्दी में और ये सातवीं शताब्दी में आया था। इसका ये कहना था स्वेन तसांग का कि वधित और सफाई करने वालों को नगरों से बाहर रहना पड़ता था। देखो साफ सफाई वाला बाहर रहेगा, जो शवों को जलाता है, मृत जानवरों को दफनाता है, जो भी करता है वो भी बाहर रहेगा। और उनको जो है ऐसा था कि उनको बताना पड़ता था लोगों को कि हम आ रहे हैं नगर के अंदर, हमें मत देखना तुम। वाह भैया वाह, मतलब एक बोल सकते हो हीन दृष्टि टाइप का सीन हो रखा था कि ऐसे समाज से बिल्कुल काट दिया उन लोगों को ब्राह्मणों की वजह से। तो यहाँ पे जो है एक कहानी भी दे रखी है, ऐसी चांडाल की कहानी है, बोधिसत्व बनारस में जो है कहानी है, पूरी पढ़ सकते हो आप अगर चाहो तो। ऐसे बहुत सारी कहानियाँ आएंगी, मेन मेन कहानी मैं आपको बताता चलूँगा। अब बात आती है जन्म के परे, यानी कि जो चीज़ें थी, कुछ चीज़ें क्या हुई थी जन्म पर निर्भर कर रही थी, संपत्ति का बंटवारा, कौन सी जाति से पैदा हुए हो, वो सारी चीज़ें, कुछ चीज़ें जन्म से पर निर्भर थी, लेकिन कुछ चीज़ें जन्म से भी परे थी। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है संपत्ति पर स्त्री और पुरुष के भिन्न भिन्न अधिकार, इसमें जन्म का कोई गलती नहीं है। इसमें कुल मिला के देखते यहाँ पे सीन क्या चल रहा था कि जो पुरुष थे ना, सारी जो संपत्ति थी पिता माता पिता की, वो सारी संपत्ति का अधिकार पुरुष को होता था, यानी कि उनके जो बेटे थे उनको होता था, महिलाओं को या लड़कियों को उनका अधिकार नहीं था। दुर्योधन यहाँ पे कहानी से बता रखे है कि दुर्योधन ने युधिष्ठिर को द्रुत क्रीड़ा के लिए आमंत्रित किया। वो हुआ था ना, मतलब वो पासे वाला खेल, लूडो खेले थे वो, तो वो वाला ये। युधिष्ठिर अपने प्रतिद्वंदी द्वारा धोखा दिए जाने के कारण इस द्रुत में स्वर्ण, हस्ती, रथ, दास, सेना, कोष, राज्य, अपनी प्रजा की संपत्ति, अनुजों और फिर स्वयं को भी दाव पर लगाकर गवा बैठे। इसके उपरांत उन्होंने पांडवों की सह पत्नी द्रौपदी को भी दाव पर लगा दिया और उसने भी, उसे भी वो हार गए, क्योंकि पूरी जालसाजी हुई थी वहाँ पे तो। और ये सारा सीन यहाँ पे वैसे अगर आप लॉजिकली देखते हो तो युधिष्ठिर को कोई अधिकार नहीं था, क्योंकि भाई और भी थे ना, तो बराबर बराबर अधिकार था, लेकिन युधिष्ठिर उनमें बड़ा था तो ऐसे मतलब थोड़ा वियर्ड सा लगता है, लेकिन हो चुका था वो कहानी के अंदर हो गया था। अब यहाँ पे जो है ना तरीके बता रखे हैं कि धन कैसे इकट्ठा किया जाता था। आज के टाइम पे भी ऑलमोस्ट सेम ही है, थोड़ा सा फर्क आ गया है। देखो पुरुष जो है, पुरुष के पास कुछ तरीके हुआ करते थे, जैसे धन अर्जित करने के मेन थे सात तरीके। कितने तरीके थे पुरुषों के पास? सात तरीके। विरासत, मतलब विरासत समझते हो ना, माता पिता से जो मिली हो, खोज, खरीद, विजय करके, निवेश, कार्य द्वारा और सज्जनों द्वारा दी गई भेंट को स्वीकार करके। यानी कि अगर तुमने कहीं पे खजाना खोज निकाला तो वो तुम्हारा है, वैसे तुम्हारा ही होगा, वो किसका होगा। उसके अलावा अगर तुमने कहीं पे इन्वेस्ट कर रखा है, निवेश कर रखा है, पैसा लगा रखा है, तो वो तुम्हारा है, जैसे कि शेयर मार्केट में लगाते हैं लोग। ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब ये जो बता रखी हैं, कुछ चीज़ें मुझे भी समझ में नहीं आई, जैसे कि यहाँ पे विजित करके पता नहीं क्या है ये, शायद जीत जीत के होगा कुछ शर्त वर्त लगा के जो भी था। स्त्रियों के पास जो है छह तरीके हुआ करते थे। वैवाहिक अग्नि के सामने, वधु गमन के समय मिली गई भेंट, स्नेह के प्रति के रूप में, और भ्राता माता पिता द्वारा दिए गए उपहार। ये सारी चीज़ें थी स्त्रियों के पास जो उनका, उनके ऊपर जो है पुरुष का अधिकार नहीं था, यानी उनके पति का भी अधिकार नहीं होता था, उनकी मर्जी वो उस जो भी धन संपत्ता संपत्ति उनको मिली है उसका वो जो चाहे कर सकती थी। उसके अलावा हमें कुछ एक्सेप्शन केस भी मिलते हैं, हमें जो है किताबों में पढ़ने को मिला। कुछ रानियों के पास भी ज़मीन थी, तो हो सकता है कि समाज के अंदर जो है ऐसा कुछ पैटर्न चल रहा हो कि जो है ना नॉर्मल जो समाज था उसके अंदर ऐसा नहीं था कि स्त्रियों को अधिकार था, लेकिन जो रानियां थी उनको अधिकार दिए गए हों, कुछ भी हो सकता है। ऐसा हमें देखने को मिला है क्योंकि पिछले पाठ के अंदर कुछ का जिक्र आया था जिन्होंने संपत्ति दान करी थी। अब आगे देखते हैं वर्ण और संपत्ति के अधिकार। ये जो है संपत्ति के अधिकार के अंदर जो है मैंने बता दिया, सेम साइज सीन जो था वो बताया गया यहाँ पे भी। अब यहाँ पे जो है, यहाँ पे भी एक कहानी है, धनाढ्य शूद्र की कहानी। अवंती ने कच्चन से पूछा ब्राह्मणों के इस मत के बारे में उनकी क्या राय है। तो यहाँ पे पूरी जो कहानी सी है कि जो है राजा बोल, मतलब ये अवंती पुत्र ये राजा था एक, ठीक है, वो कच्चन जो है एक बुद्ध धर्म का था। तो उसने जो है ऐसे बात कर रहे थे ऐसे आपस में, तो उसने उत्तर दिया, कच्चन ने कहा था कि क्या यदि शूद्र धनी होता, दूसरा शूद्र क्षत्रिय होता, तो क्या उसको विनीत स्वर में बात करता। मतलब ऐसे बोल रहे हैं उस टाइम पे ना चार वर्ग बटे हुए थे मेन मेन, तो जो है ना जो बाकी के वर्ग थे यानी कि निम्न वर्ग बोल सकते हो, तो जो उनकी पूरे ऊपर वाले तीन वर्ग थे उनकी सेवा करते थे। तो अगर वो अमीर होता, वो नीचे वाला वर्ग अमीर होता, तो क्या वो भी दास रखता? ऑब्वियस सी बात है रखता। तो फिर उनमें और उनमें राजा वाले कैटेगरी के लोगों में क्या फ़र्क था? और ये राजा, ये जो अवंती पुत्र था, ये बात समझ गया, मतलब ये मान गया कि इसमें जो है ना जो चार वर्ण है इनके अंदर इस बात को लेके कोई मतभेद नहीं है, मतलब कोई अलग डिफरेंस नहीं है उन चीज़ों के अंदर, बस ये अमीरी गरीबी का फ़र्क पड़ा हुआ है सारा का सारा।
एक वैकल्पिक सामाजिक रूपरेखा, संपत्ति में भागीदारी। भागीदारी का मैंने आपको बता दिया है, सेम सा ही पैटर्न, संपत्ति जो है कैसे होती थी, कैसे बंटवारा होता था, वो चीज़ समझ चुके हो आप भी। बार बार यही चीज़ें आती रहेंगी कि यहाँ पे जो है संपत्ति को पुरुष के पास भेज दिया जाता, महिलाओं को अधिकार नहीं था या फिर बेटियों को अधिकार वहाँ पे नहीं था, बराबर बांटना होता था। जो बड़ा बेटा था वो बंटवारा करता था, अगर माता पिता ना हो, नहीं तो माता पिता बंटवारा करते थे, ऑब्वियस सी बात है। उसके अलावा जो है यहाँ पे देखो ये मूर्ति है, ये जो है हमें मिली है एक सरदार उसके अनुयायी की मूर्ति है, पत्थर की मूर्ति, अमरावती आंध्र प्रदेश में मिली है दूसरी शताब्दी में, जिसमें आप ये देख सकते हो कुछ पेंटिंग सी बनी हुई है, पता नहीं किस चीज़ की है। और यहाँ पे जो है इसके अलावा आगे बढ़ते हैं। देखो ज़्यादा इस पार्ट के अंदर है ना, ना तो एक्सप्लेनेशन कुछ है, एक होता है कि कहानी में मज़ा आ रहा है, कुछ कहानी है, कुछ लॉजिक है पीछे का, यहाँ पे कुछ नहीं है ऐसा। यहाँ पे सिर्फ ऐसी बातें सी कर रखी है उस टाइम के समाज, आम समाज में क्या होगा भैया आप बताओ, मतलब ज़्यादा कुछ तो होता नहीं है आम समाज के अंदर, नॉर्मल सी वही दिक्कतें वही, तो वो चीज़ें हमें जानने को मिलेंगी। इसी वजह से इस चैप्टर में से बहुत कम आता है एग्जाम्स में। सामाजिक विषमताओं की व्याख्या, लेकिन बताना जरूरी है ये चीज़ें, क्योंकि पता तो होना चाहिए ना उस टाइम का आम समाज का मतलब हालात क्या थे। देखो यहाँ पे देखते हैं एक सामाजिक अनुबंध। सामाजिक अनुबंध के अंदर देखते हैं कि मनुष्य आधिकारिक लालची, शुरुआत में क्या हुआ था, शुरुआत में जो है ना लोग आदि मानव बोलते हैं जिनको, तो वो जो है अपना कंदमूल खाते, पेड़ पौधों से फल इकट्ठा करते, आराम से सुख चैन की ज़िंदगी जी रहे थे। लेकिन धीरे धीरे जो है वो मतलब आइडिया, वो सोच जो है ख़त्म होती चली गई। मनुष्यों ने उस व्यवस्था को बर्बाद कर दिया। मनुष्य अब अधिकाधिक लालची, प्रतिहिंसक और कपटी हो गए थे। इस स्थिति में उन्होंने विचार किया कि क्या हम एक ऐसे मनुष्य का चयन करें जो उचित बात पर क्रोधित हो, जिसकी प्रताड़ना की जानी चाहिए उसको प्रताड़ित करे और जिसे निष्कासित किया जाना हो उसे निष्कासित करे। बदले में हम उसे चावल का अंश देंगे। सब लोगों द्वारा चुने जाने के कारण उसे महासमत की उपाधि प्राप्त होगी। यानी कि बोल सकते हो सरदार बना लो कबीले का एक ऐसे, और हम उसको जो है चावल के कुछ अंश दिया करेंगे अपने पास से, और उसको अधिकार होगा वो किसी को भी गुस्सा कर सकता है, किसी को भी निकाल सकता है अपने समुदाय से। तो वो सीन था। तो धीरे धीरे ऐसे सोच बदलती गई, फिर राजा बनते गए, वो मतलब एकदम से कुछ नहीं होता। ये बता रहे हैं कि शुरुआत में ऐसा ऐसा हुआ था, मतलब सोच थी लोगों की, उस चीज़ से परेशान हो चुके थे, लालच की वजह से लड़ाई झगड़े होते रहते थे। तो उन्होंने अपना सरदार चुन लिया कि हाँ ये सारे निर्णय करा करेगा। उसके बाद ऐसे बहुत सारे बनते गए, अलग अलग इलाकों में विचारधारा फैलती गई, और फिर जो है वो सरदारों में झगड़े होने लगे। तो फिर राजा बन गए, उनको भी कंट्रोल करने वाला कोई ऊपर की हस्ती बैठे। साहित्यिक स्रोतों का इस्तेमाल, इतिहासकार और महाभारत। यहाँ पे हमें जो है ना बहुत सारे साहित्यिक स्रोत मिले। साहित्यिक स्रोत का मतलब बोले तो बहुत सारे लेखकों का जिक्र हमें मिलता है पाठ के अंदर। कुछ मेन लेखक तो एक दो ही हैं जिन्होंने जो है सारी कहानी लिखी है, वो हम आगे देखेंगे। भाषा और विषय वस्तु, उस टाइम में देखो भाषा शैली क्या थी। भाषा शैली संस्कृत में ग्रंथ लिखे हुए मिले हैं, प्राकृत भाषा में लिखे हुए मिले हैं। तो ये जो लिपि शैली जो उन्होंने इस्तेमाल करी है उन्हीं के आधार पर हम उनको वर्गीकृत कर देते हैं। इतिहासकार इस ग्रंथ की विषय वस्तु को दो मुख्य शीर्षक आख्यानों उपदेशात्मकों के अंतर्गत रखते हैं। आख्यान में कहानियों का संग्रह है और उपदेशात्मक भाग में सामाजिक आचार विचार के मानदंडों का चित्रण किया गया। देखो दो भागों में बांट दिया इतिहासकारों ने इन ग्रंथों को, एक तो था आख्यान और एक था उपदेशात्मक। आख्यान के अंदर कहानियां थी, ये बात थोड़ा समझो। आख्यान दो हिस्से बांट दिए, एक, एक ही ग्रंथ के, ग्रंथ मतलब बहुत सारे पन्ने मिले उस टाइम पीरियड के, तो उनके अंदर दो हिस्से कर लिए हमने। एक के अंदर कहानियों वाले, मतलब ऐसी बहुत सारी कहानियां आई हुई ना पाठ के अंदर, तो ये जो कहानियां हैं वो आख्यान वाले भाग से हैं। उसके अलावा उपदेशात्मक जिसमें जो है आचार विचार जैसे उपदेश होते हैं यार, पता ही है उपदेश क्या होते हैं, तो वो चीज़ों का जिक्र आपको मिलता है वहाँ पे। लेकिन हर बार ऐसा नहीं था, मतलब बहुत सारी जगहों पे गड़बड़ी हुई। आख्यान के अंदर आचार विचार मिले देखने को कई जगहों पे, उपदेशात्मक के अंदर कहानियाँ देखने को मिली, मतलब क्या ही करे फिर इन लोगों का। तो यहाँ पे ये उपदेश दे रहा है, देखते हैं श्री कृष्ण अर्जुन को उपदेश देते हुए। यहाँ पे ये अर्जुन बैठा हुआ है, ये श्री कृष्ण, ये युद्ध के टाइम में उपदेश दिया था आपने महाभारत अगर देखी होगी, वैसे देखी ही होगी यार, ट्वेल्थ में आ गए हो, मैंने भी देखी हो तो। तो यहाँ पे उपदेश देता है कृष्ण जो है अर्जुन को कि तुम्हारे, मतलब बहुत लंबा उपदेश था, सुनता गया अर्जुन बस, ठीक है। आगे चलो अब लेखक और तिथियां, समय का क्या पंगा था। देखो मूलतः जो कथा थी, मेन कथा के रचयिता भाट शास्त्री थे, जिन्हें सूत कहा जाता था। कौन था जो है मूल जो मेन कथाएं लिखी थी ना, वो भाट शास्त्री थे, उनको सूत कहा जाता था। ये क्षत्रिय योद्धाओं के बारे में, युद्ध के साथ जो है युद्ध में जाते उनकी विजय उपलब्धियों के बारे में कविताएं लिखा करते थे। ये जो है गणेश ने भी कुछ कहानियाँ लिखी थी, आपने वो कहानी देखी होगी अगर टेलीविज़न पे वो सीरियल आया था जिसमें जो है गणेश ने अपना दांत तोड़ के वो लिखी थी पूरा ग्रंथ, तो वो वाली है ये, वो वाला सीन दिखा रखा है यहाँ पे। वेद व्यास जो था, मतलब व्यास ने इस ग्रंथ को श्री गणेश से लिखवाया था। ये जो है माना जाता है ये जो है इन ग्रंथों की रचयिता है। क्या कर सकते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो साहित्यिक परंपरा के में इस वृहत रचना के रचयिता, ये जो इतना बड़ा महाभारत और जो भी कुछ ग्रंथ व्रंथ लिखे गए ना, उनके रचयिता ऋषि व्यास माने जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो ये साहित्यिक परंपरा है उसके रचयिता कौन है, पूछ लेंगे। जो ग्रंथ लिखे गए थे उनके रचयिता कौन है, तो वो कौन माने कौन जाते हैं, वेद व्यास जो ऋषि व्यास है वो माने जाते हैं।
तो ये जो ऋषि व्यास है इसको याद रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट बोल सकता हूँ मैं अपनी तरफ से कि हाँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे जो है अलग अलग टाइम पीरियड में जो है अलग अलग चीज़ें हमें कहानियाँ देखने को मिली, फिर उनका कंक्लूजन निकाला गया, तो वो है ये, ठीक है। अब सदृश्यता की खोज उन्नीस सौ इक्यावन बावन में पुरातत्वविद बी बी लाल के ने मेरठ जिले के हस्तिनापुर नामक एक गांव में उत्खनन किया, यानी कि खुदाई करी। हस्तिनापुर नाम का एक गांव था, ठीक है, उत्तर प्रदेश के अंदर। और यहाँ पर जो है अब क्या वो हस्तिनापुर जो महाभारत वाला था वही था, या फिर कोई ऐसे ही नाम रख दिया किसी ने हस्तिनापुर, जगह भी वही लग रही थी जहाँ पे हस्तिनापुर नक्शे के अंदर जो है उस टाइम के नक्शों के अंदर दिखाया गया था। तो वहाँ पर क्या मिला, वहाँ पर बीबी लाल को यहाँ आबादी के पांच स्तरों के साक्ष्य मिले, मतलब आबादी खत्म हो गई, उसके ऊपर ढक गया, फिर आबादी मिल गई, ऐसे होता है ना, ज़मीन ढकती जाती है अपने आप ही, वो सीन है ये, जिसमें जिनमें से दूसरा और तीसरा स्तर हमारे विश्लेषण के लिए महत्वपूर्ण है। दूसरे स्तर पर हमने मिलने हम क्या बोल रहा हूँ मैं, दूसरे स्तर पर मिलने वाले घरों के बारे में लाल कहते हैं, जिस सीमित क्षेत्र का उत्खनन हुआ वहाँ के आवास गृहों की कोई निश्चित परियोजना नहीं मिलती, यानी कि जो घर बनाए गए थे जैसे हड़प्पा के अंदर थे, एक परियोजना के तहत बनाए गए थे, यहाँ पे वो हमें देखने को नहीं मिली, किंतु मिट्टी की बनी दीवारें और कच्ची मिट्टी की ईंटें हमें यहाँ से ज़रूर मिली हैं। सरकंडे की छाप वाली मिट्टी के प्लस्तर की खोज इस बात की ओर इशारा करती है कि कुछ घरों की दीवारें सरकंडों की बनी हुई थी। सरकंडे जानते हो ना, मतलब लकड़ी टाइप का ही होता है, मतलब लकड़ी भी नहीं होती वो, उन चीज़ों से भी दीवारें बनी हुई थी, मतलब जैसे बोल सकते हो झोपड़ी डली हो, वो चीज़ है ये, जिन पर मिट्टी का प्लस्तर चढ़ा दिया जाता था। और उन सरकंडे मतलब वो लकड़ी सी होती है जो नदियों के आसपास उगती है ज़्यादातर वो, और जो है ना उसके ऊपर फिर मिट्टी लगा के ऐसे बस नाम के लिए दीवार बन गई कि हाँ बस बन गई दीवार, झोपड़ी। एक आइडिया दे रहा हूँ मैं कि झोपड़ी बनाओ और उसके ऊपर प्लस्तर कर दो, मिट्टी का, मिट्टी की परत चढ़ा दो, तो उस टाइप से बनाई जाती थी। उसके अलावा हमें तीसरा स्तर भी मिला, वहाँ पे क्या बताते हैं ये कि तृतीय काल के घर कच्ची और कुछ पक्की ईंटों के बने हुए थे, मतलब ये वाला काल बाद में आया, ये पहले आया, जबकि ये वाले काल के अंदर पक्की ईंटें थी, यहाँ पे कच्ची ईंटें थी। इनमें शोषक घट और ईंटों के नाले गंदे पानी के निकास के लिए इस्तेमाल किए जाते थे तथा वल्य कूपों का इस्तेमाल कुओं और मल की निकासी वाली गर्तों दोनों ही रूप में किया जाता था। तो यहाँ पे नाले वाले भी देखने को हमें मिले, तो ये सारी चीज़ थी। अब बढ़ते हैं आगे, द्रौपदी का विवाह। ये थोड़ी सी मज़ेदार कहानी है, पढ़ के सुनाता हूँ, मज़ा आएगा। ये दीवार मिली है, देखो ये वाला फोटो देख रहे हो आप, तो ये ऐसी कुछ दीवार मिली है उत्खनन से बाद में। ये कहानी सुनो, मज़ा आएगा। पांचाल नरेश द्रुपद ने एक स्वयंवर रखा था जिसमें शर्त रखी गई कि धनुष पर की चाप चढ़ाकर, यानी कि धनुष के ऊपर जो वो डोरी सी लगती है ना, प्रत्यंचा जो चढ़ाई जाती है, तो वो था, धनुष की चाप चढ़ाकर निशाने पर तीर मारा जाए विजेता उसकी पुत्री द्रौपदी से विवाह करने के लिए चुना जाएगा। अर्जुन ने प्रतियोगिता जीती और द्रौपदी को वरमाला पहना दी। पांडव उसे लेकर अपनी जो है माता कुंती के पास गए, उसे जिन्होंने बिना देखे ही उन्हें लाई गई वस्तु को आपस में बांट लेने को कहा। लेकिन जब कुंती को, कुंती ने द्रौपदी को देखा तो उसने अपनी भूल का एहसास हुआ, किंतु उनकी आज्ञा की अवहेलना नहीं की जा सकती थी। बहुत सोच विचार के बाद युधिष्ठिर ने यह निर्णय किया कि द्रौपदी उन पांचों की पत्नी होगी। इस वजह से वो पांचों की पत्नी बनी थी। अगर आपको नहीं पता हो ये कहानी तो मतलब बहुत रेयर देखने को मिलती है ऐसी कहानियाँ। अब जो है यहाँ पे उसके अलावा जो है ऋषि व्यास थे, उन्होंने जो है द्रुपद, क्योंकि द्रुपद गुस्सा हो गया, विवाह तो अर्जुन से किया, ऐसे पांचों की पत्नी कैसे बना रहे हो तुम। तो उसके बाद व्यास ने कहा कि ये जो है नीति है, ये है वो है, बता दिया सारा कुछ कि पहले से ही भगवान ने जो है इसको निर्धारित कर रखा है, हम कौन होते हैं इसको रोकने वाले। उसके बाद जो है राजा द्रुपद मान जाते हैं और उस विवाह को स्वीकार कर लेते हैं और द्रौपदी पांचों की पत्नी बन जाती है फाइनली। ठीक है, तो ये भी कहानी थी यहाँ पे एक। उसके अलावा जो है एक गतिशील ग्रंथ, यहाँ पे जो है ना ये ग्रंथ थे बहुत सारे, इनके अंदर बहुत सारी चीज़ें हमें जानने को मिली। उस टाइम का इतिहास क्या था, क्या उस टाइम के अंदर सोच विचार चल रहे थे। देखो एक तो एकलव्य वाली स्टोरी से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, इंपॉर्टेंट है वो इस चैप्टर से। उसके अलावा जो है इसके रचयिता, ज़्यादातर आपको अगर पढ़ रहे हो ना इस पाठ के, अगर गाइड वाइड है आपके पास तो ज़रूर से ध्यान रखना कि आपको जो है ना जो लेखक हैं उनके नाम जरूर याद रखने हैं। लेखकों के ऊपर ही क्वेश्चन आता है हरियाणा बोर्ड के अंदर खास तौर पे, बाकी क्वेश्चन इसमें से रेयर ही मिलते हैं, मतलब बहुत ही मुश्किल से, ज़्यादातर वही आते हैं। तो ये था यहाँ पे पूरी कहानी, ज़्यादा डिफिकल्ट कहानी नहीं थी। कुल मिला के यहाँ पे आपको एक चीज़ समझ लेनी चाहिए इस पूरे चैप्टर से, लेखक वेखक तो अलग है भाई, उनका कौन ही याद रखेगा इतने सारों को, मतलब दो चार है वैसे तो याद रख भी सकते हो आप, मेन मेन तो दो ही चार है, बाकी तो ऐसे तो भरने को कितने भर लो। हाँ मैं बता रहा था कि इस चैप्टर के अंदर हमें पता लगा मेन तो कि जो समाज था ना उसके अंदर जो है ब्राह्मणों ने सारा जो है सिस्टम बांट रखा था, वर्ग बांट रखे थे, मतलब नीचे वाले वर्ग की बेइज्जती करी जाती, जो उनके माप मानदंडों पर नहीं निकलते उनको जो है बहिष्कार कर दिया जाता, मतलब तुम तुच्छ हो, तुम्हारे बस का कुछ नहीं है, ये है वो है, ऐसे बेइज्जती करी जाती उनकी बहुत बड़े लेवल पे। आदिवासियों को वो लोग बिल्कुल बर्बाद समझते थे। ये सीन था उस टाइम के समाज का। पुरुषों के पास सारे अधिकार थे, स्त्रियों को अधिकार नहीं दे रखे थे, मतलब ना के बराबर अधिकार थे। धन इकट्ठा करने के लिए जो है स्त्रियों के पास कोई साधन नहीं था, सारी संपत्ति पुरुष लेके बैठ जाता था। चलो ये था कहानी के अंदर। I hope आपको कहानी समझ में आ गई होगी। कहानी तो नहीं थी वैसे, आइडिया था कि महाभारत के टाइम में भी क्या चल रहे थे, क्या क्रियाकलाप होते रहते थे, समझ में आ गए होंगे, आसान से थे यार, कोई ज़्यादा दिक्कत आनी नहीं चाहिए आपको। चलो वीडियो ख़त्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूं क्लास 6, 7, 8, 9, 10, 11 और ट्वेल्थ क्लास की सभी सब्जेक्ट की वीडियोस हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। सब्सक्राइब कर लो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई अपडेट हो आपके काम का हो, आपको टाइम से मिल जाए।